हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? चलिए स्वागत है आपका। तो हम सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं sir CMSL capital markets and securities law, CS executive new syllabus, ठीक है। चलिए, तो ये इंट्रोडक्शन वीडियो है, इसमें मैं पूरा आपको सब्जेक्ट क्या चीज़ के बारे में है, क्या टॉपिक्स इसमें आप पढ़ने वाले हो, पेपर, ये जो पूरा सब्जेक्ट है ये कैसे डिवाइडेड है, इसका वेटेज कैसा है, पेपर पैटर्न क्या होता है, आपसे क्या पूछा जाता है, पढ़ते पढ़ते आपको क्या बातों पे ध्यान देना है, क्या चीज़ें इजी हैं, क्या चीज़ें थोड़ी सी टफ जाने वाली है, और ये सब्जेक्ट का इंपॉर्टेंस क्या है, इसका कनेक्शन क्या है अदर सब्जेक्ट से, तो ये सब हम एक एक करके धीरे धीरे डिस्कस करेंगे, ठीक है। मैं यही सोच के बढ़ा रहा हूँ कि आप C S E T pass out हो और सी एस ई टी में सिक्योरिटीज़ लॉ का कोई भी सब्जेक्ट नहीं है, ना उसके बारे में कुछ ज़्यादा डिटेलिंग है, ठीक है। तो मतलब आप ज़ीरो से पढ़ाई कर रहे हो, आपको थोड़ा बहुत कंपनी लॉ आता है ऐसा मैं अज्यूम कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत कंपनी लॉ CSET में भी है, और अगर आप ग्रुप 1 पढ़ के इधर ग्रुप 2 में आए हो तो, तो आपको कंपनी लॉ, कंपनीज एक्ट आप अच्छे से पढ़ चुके होंगे, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। बट हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे भी हों जो डायरेक्टली ग्रुप 2 पहले दे रहे हों, जिनको कंपनीज एक्ट का ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, but I will try to explain the things in detail, ठीक है। तो I will try to balance, ठीक है। चलिए, तो 100 मार्क्स का आपका ये पेपर है, ठीक है, divided into two parts, capital market and securities law, ठीक है। इसमें वेटेज आपका है 40 60, 40 is capital market and 60 marks is securities law, ठीक है। टोटल आपके कितने चैप्टर्स है देख लो, 18 चैप्टर है, 18 चैप्टर्स, ठीक है, 18 चैप्टर्स हैं। तो अच्छा खासा लेंदी भी है बोलने के लिए, पर इससे भी ज़्यादा लेंदी सब्जेक्ट्स आपके सिलेबस में ऑलरेडी हैं। कंपनी लॉ सबसे लेंदी है, टैक्स लॉस काफ़ी लेंदी है, और CAFM सब्जेक्ट भी काफ़ी लेंदी है। तो लेंदी सब्जेक्ट्स और हैं इससे, बट ये अपने आप में आई थिंक मीडियम सब्जेक्ट है, लेंथ की मैं बात करूं, ठीक है। तो कैपिटल मार्केट में आपके हैं 7 चैप्टर्स, ठीक है, और बचे हुए जो 11 चैप्टर्स हैं वो आपके सिक्योरिटीज लॉ में है, ठीक है। अब हो सकता है आपने ये नाम भी पहली बार ही सुने हो, कैपिटल मार्केट क्या होता है सर हमको तो पता ही नहीं है, सिक्योरिटीज लॉ क्या होता है हमको पता ही नहीं है, ठीक है। तो हो सकता है आपको कुछ भी नहीं पता है, कोई दिक्कत नहीं है, एक एक करके हम सारे कंसेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। अभी सिर्फ आप सुन लो, यही चीजें आगे कनेक्ट होंगी, आगे आप सुनोगे, ठीक है। तो जो फ्लो में आपको ये दिया हुआ है एग्जैक्टली वो फ्लो में हम नहीं पढ़ेंगे। हम कंसेप्ट के जो कनेक्शंस हैं, कंसेप्चुअली एक बेस पहले बनाना ज़रूरी होता है, फिर उसके बाद सीक्वेंस का इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। तो मेरा सीक्वेंस हल्का सा अलग होगा। तो मैं सबसे पहले तो ये दो चैप्टर्स पढ़ाऊंगा, ठीक है। कोई भी टीचर ये दो चैप्टर से ही स्टार्ट करेगा क्योंकि है ही उसके लिए, बेसिक के लिए ही है, और नाम भी वैसा ही है, basics of capital market. Capital market के पूरे बेसिक्स आप इसमें पढ़ने वाले हो, ठीक है। And securities, sorry, secondary market in India, ठीक है, सब हम पढ़ेंगे। तो ये दो चैप्टर्स से आपका बेस रेडी हो जाएगा, मतलब एटलीस्ट आपको बहुत सारे जो टर्म्स होते हैं वो एटलीस्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये दो चैप्टर्स एक्चुअली इंट्रो लेवल के ही हैं, सबके बारे में छोटा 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 बहुत कंसेप्ट ही आपको दिया हुआ है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको कुछ भी नहीं है ये दो चैप्टर्स में। तो कंसेप्ट बिल्डिंग आपकी ये दो चैप्टर्स में हो जाएंगे। तो आपको थोड़ा पेशेंस दिखाना पड़ेगा, ये दो चैप्टर तक थोड़ा पेशेंस दिखाना पड़ेगा ताकि सारी चीज़ें कनेक्ट हो जाएं। इसमें सारी चीज़ें कनेक्ट होना ज़रूरी है क्योंकि इतने सारे टर्म्स हैं, इतने सारे कॉन्सेप्ट्स हैं, सब आपस में कनेक्टेड हैं। तो वो एक फ्लो, एक साइकिल कंप्लीट होने तक आपको बस थोड़ा वेट करना है। डाउट्स आएंगे ही आएंगे, बट वो कनेक्ट हो जाएंगे। ये पूरा जो साइकिल है, जो पूरा फ्लो है इस सब्जेक्ट का, ये दो चैप्टर्स के बाद आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा और फिर इसके बाद तो कोई दिक्कत मेरे ख्याल से ज़्यादा होगी नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद मैं पढ़ाऊंगा इंटरमीडिएट्स, ठीक है। तो ये तीन सब्जेक्ट, ये तीन चैप्टर्स से मेरे ख्याल से बेसिक पूरा अच्छे से आपका कवर हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं अपने हिसाब से पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये तीन चैप्टर्स हम पहले पढ़ने वाले हैं और कुछ कुछ चैप्टर्स हैं जो मैं लास्ट में ही पढ़ाऊंगा, जैसे I F S C A, ये अलग ही टॉपिक है, ये मैं सबसे आखिरी में पढ़ाऊंगा। Prohibition of fraudulent and unfair trade practices relating to securities market, ये भी मैं सबसे आखिरी में पढ़ाऊंगा, ठीक है। दो तीन टॉपिक ऐसे हैं जो सबसे कॉम्प्लेक्स हैं, नए हैं, तो सबसे आखिरी में ही मैं पढ़ाऊंगा ताकि पूरे सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग एक बार आपकी आ गई, फिर वो टॉपिक्स आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। चलो, तो ऐसा आपका 40 और 60 मार्क का सिलेबस है। उसके बाद पेपर पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो मेजॉरिटी जो पेपर है आपका वो केस स्टडी बेसिस पे होता है, केस लॉ या केस स्टडी बेसिस पे होता है, जिसमें आपको सिचुएशंस पूछी जाती हैं। लॉ जब आप पढ़ते हो, कोई भी लॉ आप पढ़ो, अगर आप कंपनीज एक्ट भी पढ़ चुके हो तो आपको पता है कि लॉ में अलग अलग सिचुएशंस में क्या होगा ये लिखा हुआ होता है अलग अलग सेक्शंस या अलग अलग रेगुलेशंस में। वैसे ही जब आप ये सिक्योरिटीज लॉ पढ़ोगे, कैपिटल मार्केट पढ़ोगे, अलग अलग जगह सिचुएशंस आती हैं, तो आपको सिचुएशन में डाल के पूछा जाएगा कि लॉ अप्लाई करके आप बताओ कि क्या होगा।
मेजॉरिटी पेपर 50% से ज़्यादा जो पेपर है वो केस स्टडी बेसिस पे ही होता है। तो आपको जो पढ़ते पढ़ते ही मैं इसलिए बता रहा हूँ, पढ़ते पढ़ते ही आपको ध्यान देना है, क्योंकि काफ़ी बच्चे क्या करते हैं, एक नॉर्मल कंसेप्चुअल वे में ही पढ़ते हैं, सिचुएशंस पे ध्यान ही नहीं देते, और फिर पूरा सिलेबस कंप्लीट करने के बाद फिर अगर आप एक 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 सिचुएशन ढूंढोगे तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है। पढ़ते पढ़ते अगर आपका दिमाग खुला हुआ है, आपको आप अलर्ट हो कि हाँ यार हमारा पेपर केस स्टडी बेसिस पे, तो भाई हर चैप्टर जब आप पढ़ रहे हो, हर कंसेप्ट जब आप पढ़ रहे हो, जहां भी आपको सिचुएशन दिख रही है वो क्लिक होना चाहिए कि यार एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसमें ऐसा पूछा जा सकता है। पढ़ाते पढ़ाते मैं बताऊंगा ही, बट आपको सबकॉन्शियसली वो हर चीज में ऐसा ढूंढना है। और अगर आप पढ़ते पढ़ते ही आपने ये सब कर लिया फिर आपको ज्यादा टेंशन आएगी नहीं। टेंशन किसको आती है? जिन्होंने नॉर्मल तरीके से पढ़ा है, कंसेप्चुअली पढ़ लिया है, बट क्वेश्चन कैसे पूछेंगे, छोटे छोटे बारीक बारीक कॉर्नर से जब क्वेश्चंस आते हैं और आपने उस हिसाब से उसको पढ़ा नहीं होता है, उतनी बारीकी से आपने उसको पढ़ा नहीं होता है, तो आप एक्यूरेट आंसर नहीं लिख पाते हो। गेम इस चैप्टर का यही है, सब्जेक्ट का यही है। जेनेरिक आंसर्स लिखोगे तो जनरल मार्क्स हाफ मार्क्स ही मिलते हैं। चार का, चार मार्क्स का क्वेश्चन है तो दो ही मिलेंगे, पांच का है तो दो ही मिलेंगे, ढाई मिलेंगे मैक्सिमम, आधे आधे मार्क्स ही मिलते हैं। और वहां पे इसलिए स्कोरिंग में प्रॉब्लम होती है। एक्यूरेट आंसर्स आपको लिखने हैं क्योंकि केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। केस स्टडी बेसिस क्वेश्चंस में exact accurate to the point answers लिखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। फिर कुछ कुछ आपके नॉर्मल भी आते हैं, नॉर्मल शॉर्ट नोट्स, नॉर्मल आपको टॉपिक दिया रहेगा, लिखते बैठो, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा आंसर्स को ड्राफ्ट नहीं करना पड़ता है। डायरेक्ट आप नॉर्मल जो पढ़ रहे हो, कंसेप्चुअल जो आपने पढ़ा है, वैसे एज इट इज पॉइंट्स में डिवाइड करके आप उसको लिख सकते हो। तो वो उस टाइप के भी इजी क्वेश्चंस भी आते हैं, तो बहुत ज़्यादा केस स्टडीज का टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं है। क्लियर है क्या? तो ये आपका सिलेबस है सब। अब ये मैं सब नाम पढ़ सकता हूँ पर आपको समझ में कुछ आएगा नहीं, ठीक है, इसलिए मैं ये सब पढ़ नहीं रहा, ठीक है। तो आपको 40 60 और बेसिक पता चल गया, मेरा एक फ्लो आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब हम कंसेप्ट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहले मैं कंसेप्ट स्टार्ट करता हूं, तभी आप कुछ टॉपिक पे हम आ पाएंगे। तो ब्रॉडली क्या है, ब्रॉड जो कंसेप्ट है वो क्या है? ब्रॉड कंसेप्ट है, ब्रॉड कंसेप्ट है फाइनेंशियल सिस्टम का। ब्रॉड कंसेप्ट का एक है फाइनेंशियल सिस्टम्स का। हमारा पूरा जो फाइनेंशियल सिस्टम है उसी के कंपोनेंट्स हैं ये सब। तो फाइनेंशियल सिस्टम मतलब पूरा जो मनी सप्लाई है, मनी का पूरा फ्लो है, उसको आप कह सकते हो फाइनेंशियल सिस्टम, ठीक है। अब इसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं। जैसे एक होता है आपका फाइनेंशियल मार्केट्स, फाइनेंशियल मार्केट्स। फिर आपका रहता है इंटरमीडियरी या इंस्टीट्यूशंस, जो भी कहो इंस्टीट्यूशंस।
ठीक है, फिर आते हैं instruments, instruments, intermediary institute, institutions, intermediaries, ठीक है, और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, आपके बुक में कितने हैं उतने अपन कवर करेंगे, क्योंकि आपकी बुक ओवरऑल नहीं है, आपके बुक के बाहर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। काफ़ी बच्चे एकदम कट टू कट बुक के हिसाब से पढ़ते हैं, सही है उनके हिसाब से, बट टीचर हर चीज़ बुक के हिसाब से नहीं पढ़ा सकता है। बियॉन्ड बुक्स भी काफ़ी चीज़ें मैं बताऊंगा ही बताऊंगा, तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जब मैं पढ़ा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, नॉलेज दे रहा हूँ, आपको ओवरऑल सब पढ़ना है। फिर जब आप एग्जाम के लिए आखिरी में प्रिपेयर करोगे तो आप आखिरी में वो बुक का एक एंगल देख सकते हो। जब आप पढ़ रहे हो, सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो आपको ओपन माइंड से ही पढ़ना पड़ेगा। ओपन ओवरऑल लेवल पे क्या है, रियल लाइफ में क्या है, उसके हिसाब से आपको समझना चाहिए। और फिर एग्जाम में क्या लिखना है वो बुक का एक डायरेक्शन फिर आप एग्जाम के वक्त वो कर सकते हो, ठीक है। तो, तो एक है आपका इंटरमीडियरीज, एक है आपके मार्केट्स, एक है इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है, और एक आते हैं पार्टिसिपेंट्स, या वही इंस्टीट्यूशंस को ही मार्केट पार्टिसिपेंट्स आप कह सकते हो, एक ब्रॉड कैटेगरी है वो पार्टिसिपेंट्स। अलग से आप रेगुलेटर करके भी एक मतलब समझ सकते हो, मैं समझाने के हिसाब से पढ़ाऊँ, पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ चार पांच कंपोनेंट्स होते हैं इसके, ठीक है। एक है फाइनेंशियल मार्केट्स। फाइनेंशियल मार्केट्स क्या है? मार्केट्स हैं। इकोनॉमिक्स में आपने एक मार्केट का कंसेप्ट पढ़ा होगा, ये वही है। मार्केट मतलब कोई भी एक प्लेस, मार्केट मतलब कोई भी एक प्लेस जहां पे दो लोग आके कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, बाय या सेल करते हैं, उसको आप कहते हो मार्केट, जहां डीलिंग्स होती है, बाय और सेल होता है कोई भी चीज, अब वो वेजिटेबल्स हो, कोई भी कमोडिटीज हो, कोई गुड्स हो या सिक्योरिटीज हो, जो हमारा सब्जेक्ट मैटर है, ठीक है। तो मार्केट, अब क्योंकि हम फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं इसलिए इसका नाम आता है फाइनेंशियल मार्केट्स। ये ब्रॉड हेडिंग है, ब्रॉड कैटेगरी है, इसके अंदर फिर अलग-अलग टाइप के फाइनेंशियल मार्केट्स होते हैं, ठीक है। तो मैं फाइनेंशियल मार्केट्स की बात करूं तो सबसे पहले आता है आपका कैपिटल मार्केट, ठीक है, कैपिटल मार्केट। फिर आता है आपका मनी मार्केट, और भी बहुत सारे प्रकार के मार्केट्स हैं जो आप सुनोगे, ठीक है। ब्रॉडली अगर मैं कहूं कि मेन चीज़ क्या है मार्केट या ये जो भी चीज़ें हैं, मेन चीज़ जो होती है वो होती है फंड रेजिंग। मेन चीज़ होती है फंड रेजिंग, ठीक है। Basically financial system, financial markets आपको हेल्प करते हैं कि आप फंड्स को रेज कर पाओ। इसी को आप पढ़ोगे मोबिलाइजेशन ऑफ फंड्स, फंड्स को मोबिलाइज करना, चैनलाइज करना, आए ख्याल में। अब ये क्या होता है, तो बेसिकली आप एक फ्लो पढ़ोगे फाइनेंशियल सिस्टम का, एक पूरा ये जो चार्ट होता है। एक होता है जो लोग पैसे सेव करते हैं, सेवर्स ऐसा उनको कहा जाता है, जो सेव करते हैं पैसा, और एक होता है जो बिजनेस होते हैं, ठीक है। दो ऐसे लोग होते हैं, दो कैटेगरीज होती हैं। एक है जो सेव करते हैं और उनको इन्वेस्ट करना होता है, पैसा खाली कोई रखना नहीं चाहता है, पैसा आप खाली रखोगे वो ग्रो नहीं होता है। अगर मैं 10 लाख रुपए तिजोरी में रख दूं, वो 10 लाख ही रहेंगे, 10 साल बाद, 15 साल बाद, 25 साल बाद, 50 साल बाद, 10 लाख 10 लाख ही रहेगा, वो ग्रो नहीं होता। तो आप एक अपॉर्चुनिटी लॉस कर रहे हो। अगर आप पैसा खाली रख रहे हो तो आप उस पर कुछ कमा सकते थे जो आपने अपॉर्चुनिटी छोड़ दी। तो इसीलिए रियल लाइफ में अगर आप देखोगे, कोई भी समझदार इंसान जो फाइनेंशियली साउंड है वो पैसा खाली नहीं रखेगा, वो कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी ढूंढेगा, ठीक है। तो जो सेव करते हैं, आप और हम जैसे जो सेव करते हैं लोग, कोई भी जरिए से हम कमाते हैं और फिर हम पैसे सेव करते हैं, आए ख्याल में। जो भी मैं कमाता हूं उसका क्या होगा, कुछ मैं खर्च कर दूंगा जो मेरे एक्सपेंसेस हैं, डे टू डे मेरे एक्सपेंसेस हैं, लिविंग एक्सपेंसेस हैं, अदर एक्सपेंसेस हैं, सब एक्सपेंसेस में जितना मेरा खर्च हो गया उसके बाद जो बचेगा वो होती है मेरी सेविंग्स, ठीक है, पर्सनल सेविंग्स। अब उसका आप क्या करते हो आपके डिसीजन के ऊपर है, आप कहाँ उसको इन्वेस्ट करते हो, ठीक है। तो एक कैटेगरी ऑफ पर्सन्स ऐसे हैं जो कमा रहे हैं, खर्चा वर्चा निकाल रहे हैं और उसके बाद उनका कुछ पैसा बच रहा है और वो ढूंढ रहे हैं कि वो पैसा कहाँ इन्वेस्ट करें ताकि उस पर आप वो कमा सको। फिर एक कैटेगरी ऑफ पर्सन्स हैं जो बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं। बिजनेस क्या है भाई? मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, सर्विस बिजनेस है, इंडस्ट्रियल वाला जो गुड्स का बिजनेस है, अलग अलग टाइप के बिजनेस है, मैन्युफैक्चरिंग है, सर्विसेज हैं, अलग अलग टाइप से आप उसको अलग अलग नाम दे सकते हो। बहुत सारे सेक्टर्स हैं, बहुत सारे अलग अलग टाइप के बिजनेसेस हैं जो आप कर सकते हो। अब बिजनेसमैन की एक कॉमन चीज क्या है, उनको चाहिए होता है पैसा। बिना बिजनेस, बिना पैसा बिजनेस होता नहीं। आप कोई भी टाइप का बिजनेस कर लो, 99% ऑफ द टाइम्स आपको कुछ पैसा उसमें लगाना पड़ता है। बिना पैसा लगाए बहुत मतलब रेयर ही ऐसा कोई बिजनेस होगा जिसमें इन्वेस्टमेंट ही नहीं लगती। 99% आपको कुछ ना कुछ अपने जेब से पैसा लगाना पड़ता है और उसके बाद भी आगे उसमें बिजनेस में पैसा लगाना पड़ता है ग्रो करने के लिए, सस्टेन करने के लिए, उसको आगे एक्सपांड करने के लिए, ठीक है। तो इनको फंड्स की नीड होती है।
ठीक है, इनको फंड्स की नीड है, मतलब इनके पास डेफिसिट है, रिक्वायरमेंट है और इनके पास सरप्लस है। आए ख्याल में? अब बस कैसे आप पैसा एक सेवर से बिजनेस तक पहुंचाते हो, इसी को कहते हैं मोबिलाइजेशन ऑफ फंड्स। इसी को बस कहते हैं मोबिलाइजेशन ऑफ फंड, कैसे पैसा इधर का उधर जाए। ठीक है, अब एक तरीका होता है जो ट्रेडिशनल हमारा तरीका है, जिसको आप इनडायरेक्ट वे कहते हो। इनडायरेक्ट तरीका होता है कि सेवर जो है वो जाएगा बैंक के पास, बैंक के पास बैंक अकाउंट खोलेगा, saving account, recurring deposit account, FD account, कोई ना कोई अकाउंट खोल के वो उसको डिपॉजिट कर देगा और उस पर बैंक उसको इंटरेस्ट देते रहेगी। ठीक है, अब बैंक का बिजनेस क्या होता है, बैंक क्या बिजनेस करती है? बैंक अलग अलग अकाउंट होल्डर्स से पैसा लेती है और फिर वो बिजनेसमैन को लोन देती है। ठीक है, तो ये बैंक आगे चल के इनको लोन के थ्रू प्रोवाइड करेगा और बिजनेसमैन बैंक को इंटरेस्ट पे करेंगे। आए ख्याल में? अब बैंक की इसमें क्या कमाई है? जो बैंक बिजनेस को लोन देगा वो ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे देता है और जो आपको वो इंटरेस्ट देगा आपके डिपॉजिट अकाउंट्स पे वो काफी कम होता है। तो टिपिकली अगर मैं बैंक लोन दे रहा है बिजनेस को तो वो 12 टू 18% तकरीबन रहता है, एट सेवन एट से ही चालू हो जाता है। टिपिकली आप देखोगे तो ट्वेल्व, टेन, ट्वेल्व परसेंट, कुछ कुछ के अन-, अनसिक्योर्ड लोन्स है तो 18% भी होते हैं, उससे भी ज्यादा होते हैं। तो 12 टू 18% मैं बोल रहा हूं एवरेज, इतना बैंक कमाती है। और उसमें से आपको डिपॉजिट अकाउंट्स पे कितना देगी? 4%, कुछ लोग 5 देते हैं, कुछ लोग 6 भी देते हैं। एफडी पे थोड़ा और ज्यादा रहेगा, 7 टू 8% होगा। तो ये जो गैप है यही बैंक की कमाई है। 12 से 18% इंटरेस्ट मिल रहा है और आपको 4, 6, 8% देना है और बचा हुआ जो भी पैसा है वो बैंक का प्रॉफिट है। क्लियर है क्या? तो ये जो तरीका होता है इसमें भी देखो फंड मोबिलाइज हो रहे हैं बैंक के थ्रू। बैंक एक इंटरमीडिएरी है, एक इंस्टीट्यूशन है, बैंक के थ्रू पैसा चैनलाइज किया जा रहा है, इसको कहते हैं indirect way of mobilisation of funds. ठीक है, अब कुछ बच्चों को क्वेश्चन आएगा कि सर ये इनडायरेक्ट क्यों है, इनडायरेक्ट कैसे हम देखते हैं? इसमें अल्टीमेट जिसका पैसा है और जिसको मिल रहा है ये आपस में एक दूसरे को नहीं जानते। जो पैसा बैंक में जमा करवा रहा है उसको नहीं पता कि ये पैसा कौन से बिजनेस को दिया गया है। आ रहा है कुछ समझ में? मतलब ये दोनों आपस में एक दूसरे को नहीं जानते, बीच में बैंक है। सेवर जो है वो बैंक से डील कर रहा है, बिजनेस जो है वो भी बैंक से डील कर रहा है। आपस में इनको एक दूसरे का कुछ भी पता नहीं है, किसका पैसा किसको मिला है किसी को नहीं पता, क्योंकि बैंक एक इंडिपेंडेंट पार्टी है। ठीक है, तो पैसा अल्टीमेटली मोबिलाइज ही किया है, बैंक का काम ही वही है फैसिलिटेट करना, बट आप एक दूसरे को डायरेक्टली नहीं जानते, इसीलिए इसको इनडायरेक्ट वे ऑफ फाइनेंस कहते हैं। ठीक है, क्लियर है क्या? तो सदियों से यही चले आ रहे हैं। इनडायरेक्ट वे ऑफ फाइनेंस चलता है, पॉपुलर है और बैंक इसीलिए ही बनते हैं, ठीक है। अब एक होता है डायरेक्ट चैनल भी अवेलेबल है, उसको कहते हैं बीच में जो हम कहते हैं मार्केट्स, फाइनेंशियल मार्केट्स। ये जो फाइनेंशियल मार्केट्स हैं ये भी आपको हेल्प करते हैं पैसा डायरेक्टली चैनलाइज करने के लिए, डायरेक्टली, ठीक है। तो जिसको भी पैसा चाहिए, ठीक है, जो बिजनेस है वो क्या करेगा, वो मार्केट में जाएगा, ठीक है। बिजनेस को पैसा चाहिए, रिलायंस को, अडानी को, अंबानी को, टाटा को, एयरटेल को, सबको जिनको भी पैसा चाहिए वो मार्केट्स में अप्रोच करते हैं, वहां पे वो इशू लाते हैं, ठीक है, पब्लिक ऑफर जिसको आप कहते हो, तो वो पब्लिक ऑफर लाते हैं। पब्लिक ऑफर के थ्रू वो इनवाइट करते हैं, पब्लिक ऑफर के थ्रू वो इनवाइट करते हैं इन सेवर को कि आप इसमें इन्वेस्ट करें, ठीक है, और उसके बदले में उनको क्या मिलता है, सिक्योरिटीज, ठीक है, तो उसी को आप कहते हो इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है। पब्लिक ऑफर लाएंगे, ये लोग फंड्स देंगे और ये उनको सिक्योरिटीज मिलेंगी। सिक्योरिटी के अगेंस्ट आपको पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। तो जिनको बिजनेस है उनको पैसा मिल गया और जो सेवर है उनको एक इंस्ट्रूमेंट मिल गया जिस पे वो आप कमाएंगे, ठीक है। इक्विटी शेयर्स आपने सुना होगा, प्रेफरेंस शेयर्स आपने सुना होगा, आपने डिबेंचर्स सुना होगा, ठीक है। अलग अलग टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो इशू करके पैसा लिया जाता है, ठीक है। तो ये होता है डायरेक्ट। क्यों? क्योंकि बिजनेस के बुक्स में किसका नाम है, डायरेक्ट सेवर का नाम है। जिसको आपने सिक्योरिटी इशू की है वही तो सेवर है ना, उसका नाम डायरेक्टली कंपनी के बुक्स में, ये ट्रांजैक्शन डायरेक्टली हुआ है, मार्केट सिर्फ उसको फैसिलिटेट कर रहा है, लेकिन पैसा डायरेक्टली है। देने वाले को पता है उसने किसने दिया है, लेने वाले को भी पता है उसने किससे लिया है, डायरेक्टली एक दूसरे का नाम उनको पता होता है, इसीलिए इसको डायरेक्ट वे ऑफ फंडिंग कहा जाता है। क्लियर है क्या? तो ऐसा हमारा मनी सप्लाई है, ये डायरेक्ट वे है। क्लियर है क्या? तो अब आप मार्केट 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 सुनोगे तो मार्केट बेसिकली क्या है, एक प्लेस है जहां पे दो लोग आके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करेंगे। सेवर जो है, जो इन्वेस्ट करेगा पैसा, वो पैसा देगा, कंपनी उसके अगेंस्ट सिक्योरिटीज देगी, बात खत्म, ठीक है। अब कंपनी क्या करेगी, उसका पैसे का बिजनेस में लगाएगी, उसका प्रोडक्टिव यूज करेगी, उसमें से फिक्स्ड एसेट्स लेगी, उसमें से वर्किंग कैपिटल या कैश बैंक स्टॉक में पैसा लगाएगी। बिजनेस में बेसिकली पूरा पैसा लगता है, जिसको आप कहते हो प्रोडक्टिव यूज। बिजनेस में आप पैसा लगाते हो, बिजनेस करते हो और उस पर आप कमाते हो, और फिर उस कमाई में से ही आप इन इन्वेस्टर्स को उनका रिटर्न देते हो। जैसे आपने पढ़ा होगा डिविडेंड, तो अगर इक्विटी शेयर्स हैं, प्रेफरेंस शेयर्स हैं, तो उसके बदले में उसके ऊपर आप क्या रिटर्न देते हो, डिविडेंड आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे। अगर कोई डेट सिक्योरिटी आपने इशू की है, डिबेंचर्स वगैरह इशू किए होंगे, बॉन्ड्स वगैरह इशू किए होंगे, तो उस पर आप इंटरेस्ट पे करते हो। क्लियर है क्या? तो ये ऐसा प्रोसेस चलते रहता है, ठीक है। तो ये आप डायग्राम बना लो।
ठीक है, पॉज करो, आराम से पूरा बनाओ, फिर आगे बढ़ना। ठीक है, चलो मैं आगे बढ़ता हूं, आप आराम से कंप्लीट करो। क्लियर है क्या? एक मोटा मोटी एक आपको आइडिया आ गई है। ठीक है, तो ये बस चलते रहता है, आए ख्याल में। तो हम जो भी चीज़ पढ़ेंगे मेनली हम चीज़ बिजनेस के एंगल से पढ़ेंगे, हम बिजनेस के साइड से रहेंगे। बिजनेस को पैसा रेस करना है, बिजनेस को जो भी है कॉम्प्लायंसेस करने पड़ते हैं। अब आप जनरल पब्लिक से जाके पैसा लोगे तो उस पर बहुत सारे लॉस अप्लाई हो जाएंगे, नहीं तो कोई भी फ्रॉड कर लेगा, आधी अधूरी इंफॉर्मेशन दे के पैसे ले लेगा फिर भाग जाएगा। तो इसीलिए उस पर सिक्योरिटीज लॉ अप्लाई हो जाएगा। कैपिटल मार्केट क्या है? एक प्लेस है, वो एक मैकेनिज्म है, एक इंस्टीट्यूशन है जिसके थ्रू आप फंड्स मोबिलाइज कर सकते हो। ठीक है, तो ये पूरे फंड रेजिंग के दौरान, इवन फंड रेजिंग के बाद कंटिन्यूस बेसिस पे आपको लॉ का कॉम्प्लायंस करना पड़ता है, क्योंकि लॉ जो है, रेगुलेटर्स जो है, उनको इस इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट भी करना है। आए ख्याल में? तो काफी सारे लॉ आप पढ़ोगे जो इन्वेस्टर के प्रोटेक्शन के लिए, इन्वेस्टर के साथ धोखा ना हो, इन्वेस्टर के साथ फ्रॉड ना हो, इसीलिए बहुत सारे लॉ बनाए गए हैं ताकि सारी चीजें अच्छे से बता के, प्रॉपर डिस्क्लोजर्स देके आप पैसे ले लो। सबसे बड़ा इसमें रिस्क क्या है? जिसको पैसा चाहिए उसको एनी which में पैसा चाहिए, तो वो क्या करेगा? झूठ बोलेगा, गलत गलत कुछ चीजें हैं आपके बिजनेस के बारे में, कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो आप छुपा दोगे, अच्छी अच्छी बातें सिर्फ बताओगे, अच्छे अच्छे जो नंबर्स हैं, अच्छी अच्छी जो बातें हैं, वो आप अच्छे अच्छे पिक्चर पोर्ट्रे करके पैसे ले लोगे, तो ये तो फ्रॉड है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आप इन्वेस्टर को एक्सप्लॉइट ना करो, उसके साथ फ्रॉड ना करो, क्योंकि हो सकता है वो फाइनेंशियली नॉलेजेबल हो, हो सकता है ना हो। इन्वेस्टर तो कोई भी हो सकता है ना, हो सकता है वो केपेबल हो, हो सकता है वो केपेबल ना हो। इसीलिए ये जिम्मेदारी बनती है गवर्नमेंट की, ये जिम्मेदारी बनती है रेगुलेटर्स की कि वो ऐसे लॉ लाएं जो उनको प्रोटेक्ट करे, कोई भी बिजनेस उनको चीट ना कर पाए। क्लियर है क्या? तो बहुत सारे लॉज, रेगुलेशंस, कॉम्प्लायंसेस हम पढ़ेंगे जो बिजनेस के ऊपर लागू हो जाते हैं ताकि ये फ्लो बना रहे। अब इससे देखो होता क्या है, समझो बात को, इसका इंपैक्ट समझो। अगर एक कंपनी ने पैसा उठा के भाग गई, फ्रॉड हो गया, बहुत बड़ा स्कैम हो गया सपोज, इससे क्या इंपैक्ट पड़ता है, इससे क्या होगा? इससे यह होगा कि इन्वेस्टर डर जाएगा, जिनके पैसे डूबे हैं वो तो पैसा आगे कभी लगाएंगे नहीं, और वो 10 और लोगों को मना करेंगे कि यार मेरे साथ देख ऐसा फ्रॉड हुआ है, ऐसी कंपनीज पे तू लगा मत। तो इससे क्या होता है, नेगेटिविटी फैलती है।
नेगेटिविटी फैलती है और एक डर फैलता है कि भाई रिस्की है, रिस्की है, तो लोग पैसा नहीं लगाएंगे। और अगर लोग, लोगों ने इन्वेस्ट करना बंद कर दिया तो इसका क्या इंपैक्ट होगा? बिजनेस के पास सफिशिएंट फंड्स ही नहीं होंगे। बिजनेस के पास पैसा ही नहीं होगा तो वो जितना लिमिटेड पैसा है उतने में उनको बिजनेस करना पड़ेगा। तो इससे ओवरऑल कंट्री का भी लॉस है, ओवरऑल इकोनॉमी का भी लॉस है, क्योंकि हम ग्रो कैसे होंगे, इकोनॉमी ग्रो कैसे होती है? इन्हीं बिजनेस से ही ग्रो होती है ना। आपने एक नाम पढ़ा होगा जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब कितने गुड्स और सर्विसेज एक साल में कंट्री बनाती है, देती है, उसको कहते हैं जीडीपी। तो वो बढ़ेगा कैसे? बिजनेस के ही नंबर्स एडअप होते हैं ना उसमें। तो बिजनेस बिना पैसों के नहीं चल सकता, बिना पैसों के ग्रो नहीं हो सकता। उनको एक सस्टेन्ड फ्लो चाहिए पैसों का, तभी वो बिजनेस कर पाएंगे, तभी वो ग्रो कर पाएंगे। आए ख्याल में? तो इसका डायरेक्ट इंपैक्ट पूरे इकोनॉमी पे होता है, इकोनॉमी के ग्रोथ पे होता है। इसीलिए जितना स्मूथली ये फाइनेंशियल सिस्टम वर्क करेगा उतना रोटेशन पैसों का अच्छा होगा और उतना ज्यादा पैसा बिजनेस के पास अवेलेबल रहेगा, जिससे वो प्रोडक्टिव यूज करके गुड्स एंड सर्विसेज देगा और कंट्री को आगे बढ़ाएंगे। तो इसका पूरा कनेक्शन इकोनॉमिक ग्रोथ का है। आपका इकोनॉमिक ग्रोथ ही स्लो हो सकता है अगर आपका फाइनेंशियल मार्केट में कोई प्रॉब्लम है तो। आए ख्याल में? तो ये प्रॉब्लम होती है। इसीलिए जो रेगुलेटर्स हैं वो बहुत ज्यादा कॉशियस होते हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स लगाते हैं ताकि गलती से भी कोई फ्रॉड न हो पाए। कि जब जब फ्रॉड होता है बहुत डीप इंपैक्ट देता है वो मार्केट को, तुरंत मार्केट सब डाउन हो जाते हैं, सारे कंपनी के वैल्यूएशंस डाउन हो जाते हैं और काफी समय तक 5-6 महीने तक तो कोई इशू लाता ही नहीं है, कोई मार्केट से पैसा ही नहीं उठाता, इसी डर से कि हम उठाने आए और अगर सब्सक्राइब नहीं हुआ, लोगों ने पैसे नहीं दिए तो, तो उसमें कंपनी का नाम भी खराब होता है। आए ख्याल में? कंपनी आई, पैसा मांगी, उसको नहीं मिला, तो इससे कंपनी का भी नाम खराब होता है कि मैं आया मार्केट में, मैंने 100 करोड़ रुपए मांगे और अगर मुझे 100 करोड़ लोगों ने दिए ही नहीं, सब्सक्राइब ही नहीं हुआ, 50 करोड़ 60 करोड़ ही मिले और मुझे वो आधा पैसा मैं रख नहीं सकता लॉ के हिसाब से। 100 करोड़ पूरा मिल रहा है तो मैं रख सकता हूं, 100 करोड़ से कम मिला तो मैं नहीं रख सकता। परसेंटेज होता है, आगे हम पढ़ेंगे। तो अगर हमको पैसा वापस करना पड़ा तो इसमें भी कंपनी का एक रेप्यूटेशन डैमेज होता है कि भाई कंपनी का नाम इतना खराब चल रहा है कि वो पैसा ही रेज नहीं कर पा रही, तो वो भी एक डर रहता है। इसलिए कंपनीज भी बहुत ज़्यादा आती नहीं है जब मार्केट का जो माहौल है, एक जो सेंटिमेंट है, अगर वो खराब चल रहा है तो वो इश्यूज को पोस्टपोन करते हैं। और जब आप इशू पोस्टपोन करते हो, पैसा रेज करना है, आपको नीड है, कोई प्रोजेक्ट है, कोई बिजनेस है, आपको पैसा चाहिए और वो पैसा नहीं मिल रहा है, तो आपके प्रोजेक्ट्स भी डिले होते जाते हैं, आपके प्रोजेक्ट्स डिले होते जाते हैं। आप नई फैक्ट्री डालने वाले थे, अब वो अगले साल डालोगे, तो इससे ओवरऑल कंट्री पे ही इंपैक्ट पड़ता है, कंपनी का जो जीडीपी है कंट्री का, उस पर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। ठीक है, तो इसीलिए कहीं ना कहीं रेगुलेटर्स और गवर्नमेंट का ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि दे शुड इंश्योर कि ये फाइनेंशियल सिस्टम प्रॉपरली स्मूथली हर वक्त वर्क करता रहे और ये साइकिल कभी भी रुके ना। ठीक है, तो इसी वजह से काफी लॉ के नाम आप पढ़ोगे। जैसे एग्जाम्पल देता हूं, ये जो मैं बोल रहा हूं इसी पे देखो एक लॉ है, ये देखो, इसका जन्म ही इसलिए हुआ है, ये टॉपिक का अस्तित्व ही इसलिए। देखो, prohibition of fraudulent and unfair trade practices relating to securities market. कोई भी मार्केट पार्टिसिपेंट कोई भी अनफेयर प्रैक्टिस करता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा पेनल्टीज, बहुत ज़्यादा फाइन्स, बहुत ज़्यादा आप मतलब एक्शन ले सकते हो, ये लॉ के वजह से। क्यों? क्योंकि जब भी आप कोई अनफेयर काम करते हो, इन्वेस्टर्स का पैसा डूबता है, इन्वेस्टर्स को ही अल्टीमेटली लॉस होता है, और उनको लॉस होगा तो वो पैसा कभी इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे। अब गलती किसी की भी भाई, नुकसान जिसका होता है उसके माइंड पे तो एक डीप इंपैक्ट रहेगा ही ना। सोच के देखो, मैं अगर नया इन्वेस्टर हूँ, पच्चीस छब्बीस साल का सपोज मैं हूँ, सपोज हूँ नहीं, पच्चीस छब्बीस साल का हूँ मैं, एक आध लाख रुपए मैंने जमा किए और एक आध लाख इन्वेस्ट किए, एक, एक लाख का वैल्यू डाउन होके पचास हजार होगी। सोचो, मैं एक लाख का डबल सोच रहा था, दो लाख कर दूंगा और मेरा पैसा आधा हो गया। अब पच्चीस साल की उम्र में अगर आपको पचास हजार रुपए का नुकसान होगा तो उसका बहुत डीप इंपैक्ट होता है। अगली बार आप जब आप पैसा लगाओगे आपको बहुत सोचना पड़ेगा, दो तीन चार साल तक तो आप पैसा इन्वेस्ट ही नहीं करोगे कभी, और अपने सारे यंग जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनको आप मना करोगे, उनको अपना एग्जाम्पल दे दोगे, देखो मेरा एक लाख का पचास हज़ार हो गया। तो ये बहुत डीप इंपैक्ट होता है, इसीलिए बहुत seriously directly unfair trade practices पे स्पेसिफिक लॉ बनाया गया है ताकि कोई भी ट्रेड प्रैक्टिस गलत न चले, स्कैम्स न हो पाए, कर ही ना पाए लोग, करें भी तो फटाफट उसको डिटेक्ट करें और ऐसा फ्यूचर में होने से रोकें। क्लियर है क्या? तो ये सब चीजें हैं। फिर सबसे बड़ा जो होता है, जो मैंने आपको बताया कि कंपनी मार्केट में जाएगी, पैसा रेस करेगी, पब्लिक ऑफर देगी, ठीक है। तो उस ये हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, उसको हम पढ़ने वाले हैं issue of capital and disclosure requirements, ठीक है। चैप्टर के नाम समझ लो पहले, इशू ऑफ कैपिटल, ठीक है, हम कैपिटल रेस करने जा रहे हैं, हम सिक्योरिटीज इशू करने जा रहे हैं, तो issue of capital and disclosure requirements, क्योंकि जब भी आप पैसा लेते हो, कोई भी सिक्योरिटी आप इशू करो, कोई भी सिक्योरिटी इशू करो, जब भी आप पैसा रेस करते हो आपको डिस्क्लोजर्स देने पड़ते हैं, कोई ना कोई डॉक्यूमेंट इशू करना है जो हम पढ़ेंगे, prospectus, placement memorandum, draft red herring prospectus, ऐसे बहुत सारे नाम अलग अलग सिक्योरिटीज में आप पढ़ोगे। कोई ना कोई डॉक्यूमेंट इशू करना है जिसमें ए टू जेड सारी इंफॉर्मेशन आपके बारे में होती है कि आप कौन हो, क्या करते हो, आपकी कंपनी कौन है, प्रमोटर्स कौन है, कौन चलाता है, क्या हिस्ट्री है, क्या आपके ऊपर क्या कोर्ट केसेस चल रहे हैं, पास्ट हिस्ट्री क्या है, बैंक से कितने पैसे उठाए हैं, आपका पास्ट परफॉर्मेंस कैसा रहा है, ये पैसा जो आप मांग रहे हो ये कहां लगाओगे, समझ रहे हो, ए टू जेड इंफॉर्मेशन आपको देनी होती है, उसी को कहा जाता है डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स। तो जब भी आप पैसा रेस कर रहे हो, there has to be disclosure requirements also. तो ये हो गया। अब जब आप इसको हम शॉर्ट फॉर्म में कहेंगे आईसीडीआर, तो आप पैसा रेस कर रहे हो। अब बहुत सारे लॉ हैं, अलग अलग सिक्योरिटी के हिसाब से अलग अलग रेगुलेशंस बने हुए हैं, पर सब में आप पैसा ही उठा रहे हो। जैसे ये है Issue and listing of non convertible security, इसमें भी आप पैसा उठा रहे हो, सिर्फ जो सिक्योरिटी दे रहे हो वो नॉन कन्वर्टेबल है। धीरे धीरे सब मैं बताऊंगा, मतलब ये दोनों सेम है, दोनों में आप पैसे उठा रहे हो, एक में अलग सिक्योरिटी है, एक में अलग सिक्योरिटी है, पर दोनों फंड रेजिंग के बारे में ही है। कैसे फंड रेज करते हैं, क्या सिक्योरिटीज होती हैं, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होते हैं, ये सब इनमें ये सब कॉमन चीज है। फिर एक बार आपने मार्केट से पैसा उठा लिया, ठीक है, लोगों ने आपको पैसा दे दिया, अब इसके आगे क्या होता है, ठीक है, ध्यान दो, हर मार्केट में दो सेगमेंट्स होते हैं, ठीक है, ध्यान दो, जहां से भी आप पैसा रेस करते हो मार्केट में हमेशा दो सेगमेंट्स होते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं कैपिटल मार्केट की बात करूं या कोई भी मार्केट की बात करूं, उसके अंदर दो सेगमेंट्स होते हैं। अब इसमें भी मैं चलो ओवरऑल बता देता हूं। कैपिटल मार्केट का मतलब क्या है, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप पैसा ले रहे हो, आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो लॉन्ग टर्म है, पैसे आपको पांच साल, दस साल, पंद्रह साल के लिए चाहिए, मतलब आप दस, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल के बाद वापस करोगे। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए पैसा चाहिए तो आप कैपिटल मार्केट में जाते हो। अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए पैसा चाहिए, विद इन वन ईयर, कुछ ही दिनों कुछ ही महीनों के लिए चाहिए, एक साल से कम समय के लिए अगर आपको पैसा चाहिए तो आप मनी मार्केट में भी जा सकते हो। क्लियर है क्या? तो ऐसे दो मार्केट होते हैं, ये शॉर्ट टर्म के लिए होता है और ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है, ठीक है। दो ऐसे बेसिक मार्केट्स होते हैं। क्लियर है क्या? तो फाइनेंशियल मार्केट्स में ऐसे दो मार्केट्स होंगे, capital markets and money market, ठीक है। अब ये दोनों भी एक्चुअली सिक्योरिटीज मार्केट के पार्ट है। मैं ओवरऑल आपको डायग्राम ही बता देता हूं, ठीक है। यहां तक हो गया था बरोबर, यहां थे अपन। तो कैपिटल मार्केट, मनी मार्केट, ठीक है। अब ये हो गया लॉन्ग टर्म, ये हो गया शॉर्ट टर्म। अब इसमें भी कैपिटल मार्केट में अलग-अलग हो सकता है कि पैसा आप कैसे रेज कर रहे हो। एक होता है सिक्योरिटीज के थ्रू, सिक्योरिटीज के थ्रू आप पैसा रेज कर सकते हो, ठीक है। मतलब आप सामने वाले को बदले में क्या दोगे, आपको वो पैसा देगा, आप उसको क्या दोगे। तो अगर आप उसके बदले में उसको सिक्योरिटीज देने वाले हो तो वो होता है सिक्योरिटीज मार्केट, ठीक है। और एक होता है अदर्स, मतलब जिसमें आप कोई सिक्योरिटी नहीं दे रहे हो, जैसे कि लोन, आपने वन टू वन किसी से लोन लिया है तो लोन में कोई सिक्योरिटी थोड़ी देते हैं, कोई पेपर सिक्योरिटी, कोई डॉक्यूमेंट थोड़ी होता है जो ट्रांसफर किया जा सके। लोन का तो एग्रीमेंट होता है, वन टू वन होता है, एग्रीमेंट होता है, और वो ट्रांसफरेबल नहीं होता है। आए ख्याल में? तो वन टू वन भी आप डायरेक्टली पैसा ले सकते हो, तो वो अदर्स में आ जाएगा। अगर आप सामने वाले को सिक्योरिटी दे रहे हो, अब सिक्योरिटी का मतलब क्या है? ऐसा डॉक्यूमेंट, ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो आगे आप किसी और को ट्रांसफर कर सकते हो, वो ट्रांसफरेबल होता है। समझ में आ रहा है? तो ये है सिक्योरिटीज मार्केट। अब सिक्योरिटीज मार्केट में आप क्लासीफाई कर सकते हो इक्विटी मार्केट, जिसको आप स्टॉक मार्केट कहते हो, इक्विटी मार्केट, या आप डेट मार्केट भी कह सकते हो, या बॉन्ड मार्केट भी इसको कहते हैं। ठीक है, मतलब एक है इक्विटी, एक है डेट, दो ऐसे बेसिक क्लासिफिकेशंस होते हैं। इक्विटी का मतलब होता है कि बहुत लॉन्ग टर्म के लिए पैसा आप ले रहे हो। ओनर जैसे अपना पैसा लगाता है बिजनेस में, ओनर जो भी पैसा लगाता है वो विड्रॉ करता ही नहीं है, वो पैसा जब तक बिजनेस चल रहा है तब तक बिजनेस में पैसा लगा होता है। आए ख्याल में? तो ये वैसा पैसा है। इक्विटी वाला मतलब जब तक बिजनेस चल रहा है तब तक पैसा लगा हुआ रहेगा, सीधे जब आपका बिजनेस बंद होगा तब ये पैसा कंपनी लौटाती है। क्लियर है? तो लॉन्ग टर्म है। और फिर होता है डेट। डेट का मतलब है जो कुछ समय के बाद वापस करना पड़ता है। कंपनी बंद होते है नहीं, उसका एक फिक्स समय होगा, पांच साल, दस साल, व्हाटएवर। तो फिक्स समय के बाद आपको पैसा वापस करना पड़ता है, और जब तक आप उसको यूज कर रहे हो, हर साल हर जो भी है फ्रीक्वेंसी पे आपको उस पर इंटरेस्ट पे करना होता है। तो डेट का मतलब आपको पता होगा, ठीक है। तो इक्विटी मार्केट, डेट मार्केट ऐसे होता है। और इन दोनों मार्केट में दो दो सेगमेंट्स होते हैं, दोनों में मतलब सेम है। एक है प्राइमरी मार्केट, एक होता है secondary market. Primary market, secondary market, primary market, secondary market, हर मार्केट में। अब इसका क्या लेना देना है? प्राइमरी मार्केट होता है जहां पे कंपनी जाके पैसा कलेक्ट करती है। मतलब जो मैंने ये डायग्राम आपको बताया था, ये जो पूरा है फ्लो, ये प्राइमरी मार्केट है। ये मैंने जो बताया था ये प्राइमरी मार्केट है। इसमें कौन दो लोग हैं जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं? एक है सेवर, यानी जिसको हम यहां पे कह सकते हैं इन्वेस्टर, एक है इन्वेस्टर और एक है कंपनी। और एक्चुअली पैसा मोबिलाइज हो रहा है, एक्चुअली कंपनी पैसा लेके जा रही है। तो जब भी कंपनी इन्वेस्टर से पैसा लेती है, वो मार्केट को कहते हैं प्राइमरी मार्केट। अब सिर्फ प्राइमरी मार्केट नहीं हो सकता, अगर सिर्फ इतना ही है, प्राइमरी मार्केट ही है, तो ये सस्टेन नहीं कर सकता। क्योंकि देखो इन्वेस्टर जिसने पैसा आज दिया है, कल अगर उसको पैसे की नीड हो गई तो वो क्या करेगा? सोच के देखो, मैंने एक कंपनी है, एक लाख रुपए उसको दे दिया, उन्होंने मुझे इक्विटी शेयर्स दे दिया, अब इस इक्विटी शेयर का मैं क्या करूं?
होल्ड करूंगा जब तक कंपनी चल रही है, मैं होल्ड कर सकता हूं। पर कल जाके कुछ महीनों बाद अगर मुझे पैसे की नीड आई तो मैं क्या करूंगा? तो there has to be something कि मैं ये जो इक्विटी शेयर मैंने खरीदे हैं मैं किसी और को ट्रांसफर कर पाऊं, ऐसी फैसिलिटी मेरे पास होनी चाहिए, तभी तो मैं पैसे लगाऊंगा ना। अगर आप कहीं जा रहे हो, वहां से निकलने का कोई रास्ता ही नहीं है तो लोग वहां जाएंगे ही नहीं। समझ रहे हो? रोड अगर जा रहा है तो रोड वापस भी आता है ना, तभी तो आप जाओगे ना। सोचो वन वे है, वापस आने का रास्ता ही नहीं तो आप जाओगे क्या? नहीं जाओगे। तो वैसे ही यहां पे प्राइमरी मार्केट एंटर करने का जरिया है इन्वेस्टर के लिए, पर वहां से निकलने का कोई रास्ता ही नहीं है। There has to be something, उसी को कहते हैं सेकेंडरी मार्केट। ठीक है, तो सेकेंडरी मार्केट में आप क्या करते हो, आप एक प्लेस, मार्केट प्लेस बना लेते हो जहां पे एक इन्वेस्टर दूसरे इन्वेस्टर को बेच सकता है, मतलब वहां डीलिंग्स हो सकती है, बाय सेल आप कर सकते हो, वो सेकेंडरी मार्केट कहलाता है। वहां पे कंपनी नहीं आती, उसमें कंपनी का कोई काम नहीं है, कंपनी का काम जो है वो प्राइमरी मार्केट में ही होता है। क्लियर है क्या? तो अब ये इन्वेस्टर जाएगा सेकेंडरी मार्केट में, जिसको आप स्टॉक मार्केट कहते हो, ये सेकेंडरी मार्केट ही होता है। ठीक है, तो सेकेंडरी मार्केट में क्या करते हैं, एक इन्वेस्टर दूसरे इन्वेस्टर को बेच देता है, चेंज ऑफ हैंड्स, एक इन्वेस्टर दूसरे इन्वेस्टर को बेच देता है और ऐसा चलते जाता है। इसी को कहते हैं एग्जिट। तो इन्वेस्टर को एग्जिट मिलता है सेकेंडरी मार्केट में। आए ख्याल में? तो ये सेलर है, इसने बेच दिया, और ये बायर है। अब ये मतलब कंपनी का जो इन्वेस्टर है अब ये कहलाएगा, क्योंकि इसने अभी शेयर्स या जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो खरीद लिया है। अब वापस इसको भी बेचना हो तो, तो सेम सेकेंडरी मार्केट में फिर ये किसी और को बेच सकता है, कोई भी टेंशन नहीं है। तो इन्वेस्टर वन इन्वेस्टर टू को बेचेगा, फिर इन्वेस्टर टू इसी मार्केट में इन्वेस्टर थ्री को बेच सकता है, और ये साइकिल चलते रहेगी। तो इससे क्या होता है, एग्जिट ऑप्शन मिलता है। इन्वेस्टर को पता है कि यार मैं खरीद लूंगा प्राइमरी मार्केट में, सेकेंडरी मार्केट में जाके जब भी मुझे पैसे की नीड होगी मैं जाके बेच दूंगा। आए ख्याल में? तो ये साइकिल चलते रहता है। प्राइमरी मार्केट हेल्प करता है सेकेंडरी मार्केट को, सेकेंडरी मार्केट हेल्प करता है प्राइमरी मार्केट को, क्योंकि सोच के देखो दोनों का जो अस्तित्व है वो इंटरडिपेंडेंट है। सिर्फ प्राइमरी मार्केट रह सकता है क्या? नहीं, मैंने अभी आपको बताया प्राइमरी मार्केट का जरूरी है होना, क्योंकि कंपनी को पैसा वहीं मिलता है। पूरा कंसेप्ट ही कहां से स्टार्ट हो रहा है, मोबिलाइजेशन ऑफ फंड। तो मोबिलाइजेशन एक्चुअली कहां हो रहा है, प्राइमरी मार्केट में हो रहा है। कंपनी को पैसा प्राइमरी मार्केट से ही मिलता है, तो प्राइमरी मार्केट तो चाहिए ही चाहिए, पर प्राइमरी मार्केट सेकेंडरी मार्केट के बिना सस्टेन नहीं कर पाएगा, क्योंकि अगर लोगों को एग्जिट ऑप्शन नहीं मिलेगा लोग प्राइमरी मार्केट में जाके पैसा लगाएंगे नहीं।
तो secondary market has to be there to support the primary market. Clear है? और सिर्फ सेकेंडरी मार्केट हो ही नहीं सकता। अरे भाई, जब तक सिक्योरिटी इशू ही नहीं होती, नया पैसा रेज ही नहीं होता, तो लोग आपस में डीलिंग काहे की करेंगे? सोच के देखो, कंपनी अगर जाके सिक्योरिटी ही रेज नहीं कर रही है, पैसा रेज ही नहीं कर रही है, तो सेकेंडरी मार्केट में आप ट्रेड किस चीज की करोगे? तो प्राइमरी मार्केट में जो इशू होता है वही तो सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होता है ना, समझ रहे हो? मतलब सिर्फ सेकेंडरी मार्केट हो ऐसा भी नहीं हो सकता, प्राइमरी मार्केट में ही वो चीजें इशू होती हैं, उसी के बाद वो सेकेंडरी मार्केट में जाके ट्रेड होती हैं। अब ये कैसे होता है? तो इसको कहते हैं लिस्टिंग। ठीक है, जब भी आप प्राइमरी मार्केट से पैसा उठाते हो और सिक्योरिटीज देते हो, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है, देखो ये, ये जो सिक्योरिटीज यहां इशू हो रही हैं, आपने पैसे लिए, आपने उनको सिक्योरिटीज दे दी। अब वहां पे कंपनी को एक ऑब्लिगेशन होती है कि वो इसको लिस्ट कराए, इन सिक्योरिटीज को, इन सिक्योरिटीज को यहां पे सेकेंडरी मार्केट में लिस्टिंग करानी पड़ती है। लिस्टिंग कराए बिना कोई भी दो इन्वेस्टर्स वहां पे ट्रेड नहीं कर सकते। कंपनी को पहले पूरे प्रोसीजर्स फॉलो करके सिक्योरिटीज मार्केट में जाके, सेकेंडरी मार्केट में जाके लिस्ट कराना पड़ता है, फीस भरनी पड़ती है, कॉम्प्लायंसेस करने पड़ते हैं। उसके बाद फिर स्टॉक मार्केट यानी जो सेकेंडरी मार्केट है उस पे जाके दो इन्वेस्टर्स उस कंपनी के सिक्योरिटीज को बाय सेल कर सकते हैं। इसी का पूरा लॉ है जो हम पढ़ेंगे, जो है LODR, listing obligations and disclosure requirements. यही आप पढ़ोगे एलओडीआर नाम से। तो यही लॉ आपको फॉलो करना है। अगर कोई कंपनी को लिस्टिंग करानी है, अपने शेयर्स इशू करने के बाद वो चाहती है कि उसकी ट्रेडिंग कर पाए लोग, तो आपको एलओडीआर का कॉम्प्लायंस करके लिस्टिंग करानी है। और जब तक आपके शेयर्स लिस्टेड हैं तब तक आपको वो एलओडीआर का जो कॉम्प्लायंस है वो करते रहना पड़ेगा, तभी इन्वेस्टर्स वहां पे बाय सेल कर पाएंगे। क्लियर है? तो ये पूरा लॉ उसी के बारे में, लिस्टिंग के बारे में, और लिस्टिंग के बाद कंपनी को क्या-क्या कॉम्प्लायंसेस कंटिन्यूअस बेसिस पे करते रहने होते हैं। क्लियर है क्या? तो ये पूरा वो चैप्टर है। तो यहां एलओडीआर लागू हो जाता है, और यहां जब आप फंड रेस कर रहे होते हो तो यहां लागू हो जाता है आईसीडीआर। तो ये दो सबसे बड़े, सबसे इंपॉर्टेंट लॉ है जो आपकी जिंदगी में आपको काम आने वाले हैं, आईसीडीआर एंड एलओडीआर। जब भी आपको फंड रेस करने हैं आईसीडीआर आप पे लागू हो जाएगा, या जो मैंने बताया नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटी रेस करनी है तो उसका लॉ अलग है, आईसीडीआर और एनसीएस कहते हैं उसको, आईसीडीआर एनसीडीएस, ये दो प्राइमरी लॉ है। जब भी आप पैसे रेस करने जाओगे आपको ये दो लॉ फॉलो करने पड़ेंगे। जो भी तरीके से आप पैसा रेस करते हो उसके बाद फिर आपको लिस्टिंग करानी होती है और फिर आप एलओडीआर का कॉम्प्लायंसेस कंपनी को करना होता है। क्लियर है क्या? तो ये पूरा कनेक्शन है। तो ये बना लो, दोनों चार्ट्स को मर्ज करो।
चलो आगे बढ़े, तो हम यहां थे, ठीक है। हर मार्केट के अंदर ऐसे दो दो मार्केट है, पहले इशू करो फिर लिस्ट करा के वहां पे ट्रेडिंग करते रहो, इशू करो फिर लिस्ट करा के ट्रेडिंग करते रहो, ठीक है। सब में दो दो सेगमेंट्स होते हैं, क्लियर है क्या? फिर आता है मनी मार्केट। मनी मार्केट में शॉर्ट टर्म पैसा रेज होता है, अलग अलग टाइप के उसमें इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो आप पढ़ोगे। इसमें गवर्नमेंट भी होती है तो गवर्नमेंट भी पैसा रेज करती है, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों आके पैसा रेज कर सकती हैं। ट्रेजरी बिल, कमर्शियल पेपर, ऐसे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स के नाम आप पढ़ोगे। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, ठीक है, बहुत सारे होते हैं। तो ये अभी दो तीन आप एग्जाम्पल ख्याल में रखो, ठीक है। तो इन इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू आप पैसा रेज कर सकते हो मनी मार्केट के थ्रू। मनी मार्केट मतलब शॉर्ट टर्म पैसा, शॉर्ट टर्म पैसा आप उठा सकते हो अप टू वन ईयर, ठीक है। तो ये भी आप बना लो, ठीक है। अब पहला ही पार्ट है तो मैं बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें नहीं बताऊंगा, और भी बहुत सारे मार्केट्स हम पढ़ने वाले हैं। डेरिवेटिव मार्केट्स हम पढ़ेंगे, फॉरेक्स मार्केट पढ़ेंगे, कमोडिटीज़ मार्केट पढ़ेंगे, बहुत सारे मार्केट है। अभी मैं ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करना चाहूँगा, ठीक है। तो अभी हम इतना इसमें करेंगे। क्लियर है क्या यहाँ तक? फ्लो समझ में आ गया? तो फाइनेंशियल मार्केट मैंने भी बता दिया, capital market, money market, capital market में इक्विटी और डेट, ठीक है। उसके अंदर ही सबके अंदर फिर प्राइमरी सेकेंडरी, ये है आपके फाइनेंशियल मार्केट्स। और भी बहुत सारे जो मैंने आपको बताए, डेरिवेटिव, कमोडिटी, फॉरेक्स, बहुत सारे ऐसे मार्केट्स होते हैं। फिर आता है इंस्ट्रूमेंट्स, जो मैंने आपको भी बताया कि कैपिटल मार्केट की हम बात करेंगे तो कैपिटल मार्केट में नॉर्मली इंस्ट्रूमेंट्स क्या क्या आएंगे मैं आपको लिखवा के देता हूं। पहला आता है इक्विटी शेयर्स, फिर आते हैं प्रेफरेंस शेयर्स, फिर आते हैं डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, ठीक है। डिबेंचर्स में भी फिर आते हैं कन्वर्टेबल डिबेंचर्स या कन्वर्टेबल बॉन्ड्स, मतलब सारे जो डेट सिक्योरिटीज होती हैं उसमें कॉमन क्लासिफिकेशन होता है कि वो कन्वर्टेबल भी हो सकती हैं, वो नॉन कन्वर्टेबल भी हो सकती हैं।
ठीक है, काय में कन्वर्ट होंगी? इक्विटी शेयर में, convertible into equity. Non convertible मतलब वो किसी में कन्वर्ट नहीं होंगी, स्टार्टिंग से लेके एंड तक डेट ही रहेगा, डिबेंचर ही रहेगा। ठीक है, दोनों के लॉ अलग है, कन्वर्टेबल है तो अलग लॉ लागू हो जाता है, आईसीडीआर लागू हो जाता है, और नॉन कन्वर्टेबल है तो उसका अलग लॉ है, issue and listing of non convertible security, दोनों के लॉ अलग है। ठीक है, तो ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, और भी बहुत सारे प्रकार के इंस्ट्रूमेंट्स हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये सारे होते हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स। फिर है, है आएंगे रेगुलेटर्स, जो इनको पूरा रेगुलेट करेंगे। सबसे बड़ा जो रेगुलेटर है वो है सेबी। और फिर अगर आप मनी मार्केट में आते हो या फॉरेन एक्सचेंज बाहर से पैसा रेज करते हो तो आरबीआई के भी नॉर्म्स अप्लाई हो जाते हैं। साथ साथ में जो भी आपके सेक्टर रेगुलेटर होते हैं, जैसे आप टेलीकॉम हो तो एक सेपरेट उसका रेगुलेटर होता है TRAI, telecom regulatory authority of India. Insurance वाले हो तो insurance regulatory development authority IRDA करके होता है। तो सब फील्ड के कुछ सेक्टोरल रेगुलेटर्स होते हैं, बैंक है तो आरबीआई होता है, ऐसे तो वो भी लागू होंगे। अगर आप कोई सेक्टर को बिलोंग करते हो तो सेक्टोरल रेगुलेशंस भी आपको फॉलो करने। कैपिटल मार्केट की बात करें तो सेबी सबसे बड़ा इसमें रेगुलेटर आता है। क्लियर है? और जहां जहां मनी मार्केट है या फॉरेन एक्सचेंज का काम होता है वहां वहां पे आरबीआई भी एज अ रेगुलेटर आ जाता है। ठीक है, तो ब्रॉडली दो बड़े रेगुलेटर्स आएंगे और भी एक दो हम आगे चल के पढ़ेंगे। और फिर आता है मार्केट पार्टिसिपेंट्स, मतलब लोग। दो प्राइमरी लोग कौन है? एक है इन्वेस्टर, एक है कंपनी, ये दो लोग तो हैं ही। अब ये पूरे प्रोसेस को मोबिलाइज करने के लिए, इस प्रोसेस को करने के लिए बहुत सारे इंटरमीडियरीज का फ-, अ, मतलब आपको हेल्प लेनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल सर्विसेज लेनी पड़ती है। तो यहाँ पे आप फाइनेंशियल सर्विसेज भी एक ऐड कर सकते हो, फाइनेंशियल सर्विसेज। ठीक है, तो जो पार्टिसिपेंट्स हैं वही फाइनेंशियल सर्विसेज देते हैं। तो पार्टिसिपेंट्स में जैसे बहुत सारे लोग होते हैं। सबसे पहले होता है मर्चेंट बैंकर। मर्चेंट बैंकर कौन है? जो पैसा आपको रेस करना है, पैसा रेस करना है ना, बहुत सारे लॉ अप्लाई होंगे, बहुत ज़्यादा परमिशंस लेनी होती है, तो आपके बिहाफ पे कौन जाएगा? तो आपके बिहाफ पे मर्चेंट बैंकर जाता है। ये एक पार्टिसिपेंट है, हम आगे पढ़ेंगे इंटरमीडिएट चैप्टर में। तो मर्चेंट बैंकर है वो आपका पूरा जो इशू है उसको मैनेज करता है, सारे कॉम्प्लायंसेस, सारे प्रोसीजर, सारे अप्रूवल्स और जो डिस्क्लोजर्स देने होते हैं, सारा काम आपका मर्चेंट बैंकर करता है। क्लियर है? इसका काम ही है पैसे रेस करके, पैसा मतलब रेस करके देना। ठीक है, तो इसका ये मेन काम होता है। फिर हम बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, बहुत सारे नए कंसेप्ट पढ़ेंगे। जैसे हम पढ़ेंगे अंडरराइटिंग, तो उसमें अंडरराइटर्स होते हैं। फिर हम पढ़ेंगे क्रेडिट रेटिंग करानी पड़ती है, तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज होती हैं।
फिर हम पढ़ते हैं पैसा कलेक्ट होगा तो बैंकर अपॉइंट करना पड़ता है, बैंकर टू एन इशू। फिर आपको सिक्योरिटीज इशू करनी पड़ती हैं तो आप registrar to an issue appoint करते हो अलॉटमेंट के लिए, सिक्योरिटीज देने के लिए। फिर आजकल जो सिक्योरिटीज हैं वो फिजिकल नहीं होती, वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होती हैं, तो उसको कहते हैं डिपॉजिटरी, डीमैट फॉर्म में कहते हैं, आपने सुना होगा। तो वो डिपॉजिटरी एक इंटरमीडिएरी का आपको हेल्प लेना पड़ता है, सर्विसेज लेनी पड़ती है, तो वो भी एक इसमें मार्केट पार्टिसिपेंट आता है। फिर अगर आप सेकेंडरी मार्केट की बात करोगे तो ब्रोकर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। फिर उसमें कस्टोडियंस आते हैं जो सेफ कस्टडी रखते हैं आपके एसेट्स की, सिक्योरिटीज की सेफ कस्टडी के लिए आप कस्टोडियन का अपॉइंट कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे मार्केट पार्टिसिपेंट्स हम पढ़ेंगे, और भी बहुत सारे हैं, जैसे इन्वेस्टमेंट एडवाइजर हैं, इन्वेस्टमेंट एडवाइस आपको चाहिए तो रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स होते हैं, उनसे आप एडवाइस ले सकते हो। पोर्टफोलियो मैनेजर्स होते हैं कि आपके पास सौ करोड़ है, अब आप चाहते हो कि भाई अलग अलग जगह पैसा लगा के कोई अब मेरा पूरा पैसा मैनेज करे, तो आप पोर्टफोलियो मैनेजर को पूरा पैसा दे सकते हो, आपके बिहाफ पे वो इन्वेस्ट करेगा और उसको मैनेज करेगा, ठीक है। तो ये बहुत सारे मार्केट पार्टिसिपेंट्स हैं जो आपको अलग अलग सर्विसेज देंगे और यही हम पढ़ेंगे फाइनेंशियल सर्विसेज में, यही सारे फाइनेंशियल सर्विसेज हैं, ठीक है। क्लियर है क्या यहां तक? बेसिक क्लियर है, एक फ्लो समझ में आ गया कि ये हो क्या रहा है, मोबिलाइजेशन ऑफ फंड्स क्या होता है, डायरेक्ट वे क्या है, इनडायरेक्ट वे क्या है, ठीक है। एक बेसिक आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। तो आप लिख लो, इंटरमीडिएरीज के नाम लिख लो, पार्टिसिपेंट्स। चलो क्लियर है क्या, सब लिख लिया? चलो तो ये पार्ट में इतना ही है। फ्लो आपको समझ में आ गया। फाइनेंशियल सिस्टम अगर मैं कभी कहूंगा तो आपको एक अंदाजा आ जाएगा, फाइनेंशियल मार्केट्स कहूंगा तो आपको अंदाजा आ जाएगा, बस अंदाजा आना चाहिए, कनेक्शन होना चाहिए, बेसिक एक कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहां से अब मैं नेक्स्ट पार्ट में आगे बढ़ूंगा और मैं नेक्स्ट पार्ट में chapter number one basics of capital market start करूंगा, ठीक है। तो यहां से हम पूरा स्टार्ट करेंगे, फाइनेंशियल सिस्टम क्या है, फाइनेंशियल मार्केट्स क्या है, फंक्शंस क्या है, देखो फाइनेंशियल मार्केट के, मनी मार्केट क्या होता है, कैपिटल मार्केट क्या होता है, नीड क्या है, ये मार्केट ना हो तो क्या दिक्कत होगी, ये मार्केट है तो क्या फायदा होता है, बहुत सारे और भी कनेक्शंस होते हैं। मैंने आपको एक प्राइमरी चीज बताई है और छोटे-छोटे बहुत सारे कनेक्शंस अलग-अलग चीजों के साथ आएंगे, ठीक है। तो वो पढ़ेंगे। सिक्योरिटीज मार्केट क्या होता है, ठीक है, कैपिटल मार्केट के अंदर सिक्योरिटीज मार्केट, प्राइमरी मार्केट, सेकेंडरी मार्केट, ठीक है, दोनों का कंपैरिजन, ठीक है। मैंने एक फ्लो आपको बेसिक बता दिया है, अब यही चीजें डिटेल में हम एक एक वर्ड टू वर्ड पढ़ेंगे। क्लियर है क्या? तो यहां से फिर हम पढ़ेंगे और फिर हम अलग अलग लॉ जो होते हैं अलग अलग चीज को रेगुलेट करने के लिए वो लॉ भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क नाम से हम पढ़ेंगे, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या होता है वो भी हम पढ़ेंगे, कौन कौन से लॉ क्या क्या टॉपिक के ऊपर बने हुए हैं जो आपको फॉलो करने होते हैं। क्लियर है? तो ये सब हम पढ़ेंगे। फिर रेगुलेटर्स के बारे में पढ़ेंगे, सेबी आपका रेगुलेटर है, ठीक है। फिर जो इतने सारे पार्टिसिपेंट्स हैं मैंने बताया था वो पार्टिसिपेंट्स पढ़ेंगे। इन्वेस्टर्स होते हैं, अलग अलग टाइप के इन्वेस्टर्स होते हैं, वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें, बहुत इजी इजी और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें भी हैं, ठीक है। तो हम नेक्स्ट पार्ट से एक एक डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पढ़ते पढ़ते आपको कोई भी डाउट हो, आप व्हाट्सएप पे अगर मेरे लेक्चर बाहर हो आप पूछ सकते हो, ठीक है। लेक्चर बायर्स को मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया जाता है, आप कोई भी डाउट पूछ सकते हो, 24 आवर्स में मैं उसको डेली बेसिस पे जवाब दे देता हूँ, ठीक है। चलिए, thank you so much. Next part में आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट पार्ट में हम डिटेल में स्टार्ट करेंगे कि फाइनेंशियल सिस्टम क्या है, उसके अंदर क्या क्या आता है, कैपिटल मार्केट्स का क्या रोल है। पूरा ये जो मैंने चार्ट में बताया है पूरा हम एक एक वर्ड टू वर्ड पढ़ के अच्छे से समझेंगे, इनके इंट्रिकेसीज को समझेंगे और अच्छे से मैं अदर सब्जेक्ट से भी कनेक्ट करूंगा। अब बार बार कंपनीज एक्ट का भी कनेक्शन आएगा, कोई ना कोई अदर लॉ, कोई ना कोई अदर सब्जेक्ट का भी कनेक्शन आएगा ही आएगा। तो जितना मेरे से होगा मैं आपको बताते जाऊंगा कि ये लॉ में ये पढ़ोगे, ये लॉ में ये पढ़ोगे, ठीक है। अदर कनेक्शंस भी मैं आपको बताते जाऊंगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, next part में मिलते हैं।